है বा जैसे कि आप जानते ही है कि एक हफ़ते पहले विशालद Atlantic की पिता का निध्ण हो गया था और निध्ण के बाद आप पाने लिए एक हफ़ता का वक्त भी चुका है और इस एक हफ़ते के बाद विशालद Atlantic ने अपने पिता का अंत्पि संस्कार किया आखिर क्या है इसके पीछे के बचा आखिर क्यों विशाल ददलानी अपने पिता काने उस संसकार हफ़ते के बाद किया देखी ये रिपरोक्ट सिंगर म्यूजिक कंपोजर विशाल ददलानी के पिता मोदी ददलानी का कुछ दिन पहले यानि जो 19 साल के उम्र में 8 जनवरी को निधन हो गया था उस वक्त विशाल करोना संक्रमित थे और क्वारंटाई थे ऐसी परिस्तिती में मोदी ददलानी के अंतिम संसकार को कुछ दिनों के लिए रोप दिया गया था अब कोविट से रिकवर होने के बाद विशाल ददलानी ने अपने पिता के निधन के एक हफते बाद अपने पिता का अंतिम संसकार किया उन्होंने इस बात की जानकारी सोचल मीडिया की पोस्ट के जरिये दी बता दे कि विशाल ददलानी ने अपने इंस्टा पोस्ट पर पिता की तस्वीर पोस्ट करते हुए एक emotional note शेव किया विशाल ने लिखा मेरी मा बहन भती जी और मैंने आज अपने पिता का अंतिन संसकार किया वो अब हमेशा के लिए मेरे साथ चलते रहेंगे जैसे मेरे सीने में उनके जाने के बाद दर्थ हमेशा रहेगा मेरा एक भी दिन उनके बिना नहीं बितेगा love you dad कहे और उनके आवाज में उनका जवाब love you बेटा सुने नहीं गुज़ेगा मैं उनके साथ फिर कभी नहीं रहूँगा लेकिन मैं उनकी बिना कभी भी नहीं रहूँगा आगे विशाल ददलानी ने कहा कि बस उम्मीद है कि मैं उनके तरहा साबित हो सकूँ वो वास्तव में सबसे प्यारे द्यालू, विनम्र और महनिती और प्यार खाने करने वाले शक्स है। श्रीमोधी ददलानी 12 मई 1942 को गचन हुआ था और 8 जन्वरी 2022 को उनका निधन। विशाल के इस पोस्ट पर फैंस के अलावा तैस सेलिबिटीज ने रियाक्शन दिया और साथ ही विशाल ददलानी के पिता के निधन पर अपनी समवेद नाए भी। बतादे कि विशाल ददलानी अइसोलेशन में होने के कारएं पिता के ओपरेशन के वक्त भी उनसे नहीं मिल पाये थे। जिसके बाद उनके पिता का नेधन हो गया था। विशाल को इस बात का काफी जादा अफसोस है, इस बात की जानकारी शोशल मीडिया पर पोस्ट करके विशाल ददलानी ने दी, विशाल ददलानी ने लिखा, मैंने पिछली रात अपने सबसे अच्छी दोस्त, धर्ती पर सबसे अच्छी व्यक्ति को खो दिया, मुझे अप विशाल ददलानी ने लिखा वो पिछले तीन चार दिनों से ICO में थे गॉल ब्लेडर की सर्चरी के कारण उनकी तब्यत खराब हो गई थी लेकिन मैं कल से नहीं जा सका क्योंकि मैंने कोविट के लिए पॉजिटिव परिक्षन आय थे जिसके चौती मुझे खुद को क्वारंचायन करना पड़ा मैं अपनी मा को उनके सबसे कठीन वक्त में सपोर्ट करने भी नहीं जा सका ये वास्तव में सही नहीं था तो ये है वो दर्दभरा फोस्ट विशाल ददलाने का जहां पर उन्होंने अपने पिता का एक हफ्ते बाद आखिर क्यों किया अंतिम संस्कार इसका खुद किया उन्होंने खुला सा नेक्स्ट नाय लाइफ की रिपोर्ट कर दो किवाओ की बादिती बादिवाएफ की रिपोर्ट